नमस्ते, jivan sanjivani Health 4 You इस आयुर्वेद की 100% सही जानकारी देने वाले यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। महीने में सिर्फ 5 दिन मेरे बताए हुए तरीके से पेट को बांधिए। डिलीवरी के बाद जो महिलाओं में पेट बाहर निकलने की समस्या होती है, अक्सर कई महिलाओं में डिलीवरी से पहले भी ये समस्या हो जाती है, कई लड़कियों में भी ये समस्या देखने को मिलती है, उनकी भी ये समस्या पूरी तरह से ठीक हो जाएगी अगर महीने में 5 दिन मेरे बताए हुए तरीके से आप पेट को बांधती है तो। अक्सर डिलीवरी के बाद यूटेरस का जो आकार बढ़ा हुआ होता है उसकी वजह से पेट बाहर लटकता हुआ दिखाई देता है और 90% महिलाओं में ये समस्या होती है। चाहे उनका वजन नॉर्मल भी हो फिर भी उनकी जो लटकती पेट है वो उनका इम्प्रेशन खराब कर देती है। हालांकि पहले के ज़माने में घर में डिलीवरी होने के बावजूद भी ऐसी समस्या देखने को नहीं मिलती थी। इसका एक मुख्य कारण था आयुर्वेद का उपयोग और डिलीवरी के बाद कपड़े से पेट को बांधना। जी हाँ, डिलीवरी के बाद ज़्यादातर महिलाओं में पेट बाहर निकलने की समस्या अभी दिखाई दे रही है। कई लड़कियों में भी ये समस्या देखने को मिल रही है। इसका सही समाधान आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ, जो आपको सिर्फ 5 दिन तक करना है। प्रेगनेंसी के समय यूटेरस का जो आकार है वो बड़ा हो जाता है और उससे पेट की जो दीवार है वो भी फैल जाती है। हालांकि डिलीवरी के बाद ये कई प्रतिशत नॉर्मल भी हो जाती है, लेकिन उतनी नहीं हो पाती है जितनी कि पहले थी और उसकी वजह से पेट बाहर लटकता हुआ दिखाई देता है। तो अभी कई महिलाओं का ये प्रश्न होगा कि अभी डिलीवरी होने के बाद बहुत समय हो गया है, बहुत साल हो गए या बहुत दिन हो गए हैं, या कई महिलाओं के मन में ये भी शंका होगी कि हमारी तो डिलीवरी नहीं हुई तो हम क्या करेंगे। तो उन दोनों के लिए भी ये उपाय कारगर है, दोनों भी ये उपाय कर सकते हैं। तो ये उपाय आपको कब करना है, किस समय करना है, ये सभी जानकारी मैं आपको देने जा रहा हूँ। तो मेरी एक आपसे विनती है कि आप ये वीडियो लास्ट तक जरूर देखें। आपको सिर्फ महीने में 5 दिन आपके पेट को कपड़े से बांधना है। कपड़े से कब बांधना है? माहवारी के पहले दिन से माहवारी के 5 दिन तक आपको पेट को बांधना है। सूती कपड़े का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। कपड़े से बांधने से क्या होता है? कपड़े से बांधने से जो आपके यूटेरस का बड़ा हुआ आकार है या आपके पेट की जो दीवार लटक रही है वो सही जगह पर आ जाती है। और जैसे कि डिलीवरी के समय आपकी जो पेट की दीवार या यूटेरस की दीवार होती है वो लचीली हो जाती है, उसी तरह से माहवारी के समय भी पेट की दीवार या यूटेरस की जो दीवार होती है वो लचीली होती है और अगर आप उसे सही तरीके से बांधते हैं तो वो फिर से अपनी जगह पर आ सकती है। और एक फायदा ये भी होता है कि पेट को कपड़े से बांधने से ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाता है, जिसकी वजह से पेट में जमा हुआ जो फैट है वो पिघल जाता है और आपका जो बाहर निकला हुआ पेट है वो सही जगह पर आ जाता है। आपको हर महीने में माहवारी के दिन, पहले दिन से पाँच दिन तक आपको ये पेट बांधना है। चाहे आपकी डिलीवरी बहुत पहले हो चुकी हो, बहुत साल हो गए हो, तो भी आप ये उपाय कर सकती हैं। हालांकि डिलीवरी के बाद अगर आप बहुत जल्दी ये उपाय अपना लेती हैं तो आपका पेट बिल्कुल पहली तरह से होगा। जो महिलाएं अभी प्रेग्नेंट है और डिलीवरी के बाद ये उपाय करना चाहती है तो उनको भी मैं बता दूं कि डिलीवरी होने के बाद तुरंत ही आप ये उपाय करना शुरू कर दीजिए। डिलीवरी के एक माह तक आपको ये उपाय हर रोज करना है। कितना खींचना है तो आपको जितना, आप जितना सह सकते हैं, आपको जितना कंफर्टेबल लगे उतना ही आपको पेट को बांधना है। आप अच्छी तरह से उसे खींचकर बांधिए। महीने में हर दिन बांधने की आपको ज़रूरत नहीं है। और कितनी देर तक बांधना है आपको, कम से कम आपको चार या पाँच घंटे तक आपको ये पेट को बांध कर रखना है। चाहे आप सोते वक्त ही बांध सकते हैं या दिन में कभी भी आप ये पेट को इसी तरह से बांध सकते हैं। तो जिन माता बहनों को ये समस्या हुई है, पेट लटकता दिखाई दे रहा है, पेट की दीवार बढ़ जाने से या यूटेरस का आकार बढ़ जाने से, वो सभी महिलाएं, वो सभी लड़कियां ये उपाय कर सकती हैं। तो ये उपाय ज़रूर करिए और इसी तरह की आयुर्वेद की बेहतरीन जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।